sanju samson क्या बेहतरीन पारी खेली जिसे देखकर हर कोई मंत्रमुग्ध हो जाए। पूरा देश इस वक्त जश्न मना रहा है दशहरे का, विजयदशमी का, और इस मौके पर संजू सैमसन ने इतना बड़ा धमाका किया जिसकी गूंज ढाका तक सुनाई देगी। जी हाँ, बिल्कुल आपने सही सुना है, संजू सैमसन ने आज ताबड़तोड़ अंदाज में पारी का आगाज किया और फिर उस पारी को सिर्फ छोटी सी पारी में नहीं रखा, पूरा शतक में तब्दील कर दिया। आज लगाए आठ छक्के नौ चौके, यानी दिख रहा था बाउंड्री हर गेंद में मारना चाह रहे हो, और उसी के दम पर संजू सैमसन ने नौ साल बाद अपने डेब्यू के टी ट्वेंटी क्रिकेट में शतक पूरा किया है। बत्तीस पारी का इंतजार किया, तैंतीसवीं पारी में संजू सैमसन ने शतक ठोक दिया है और इसी के साथ ही एक कीर्तिमान अपने नाम रच लिया है। संजू सैमसन की इस पारी की बदौलत टीम इंडिया ने कह सकते हैं दमदार शुरुआत की और दमदार टोटल तक टीम इंडिया ने इस मुकाबले में अपने आप को खड़ा कर दिया। लेकिन संजू सैमसन ने आज कई सारे रिकॉर्ड बनाए हैं। अगर बात करें अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में तो संजू सैमसन ऐसे चौथे बल्लेबाज बन गए हैं जिन्होंने सबसे तेज शतक पूरा किया है। संजू सैमसन ने आज मात्र चालीस गेंद पर अपना शतक पूरा किया है। संजू सैमसन से पहले डेविड मिलर आते हैं जिन्होंने पैंतीस गेंद पर शतक पूरा किया है। उसके बाद आते हैं पैंतीस गेंद पर ही डेविड रोहित शर्मा और उसके बाद जॉनसन चार्ल्स आते हैं जो उन्होंने उनतालीस गेंद पर पूरा किया था। अब है संजू सैमसन जिन्होंने चालीस गेंद पर पूरा किया है। अगर बात करें भारतीय टीम की तो रोहित शर्मा उनसे आगे हैं। उसके बाद आते हैं संजू सैमसन का नाम। उन्होंने आज सूर्य कुमार यादव के रिकॉर्ड को भी पीछे छोड़ दिया क्योंकि Surya ने टीम इंडिया के लिए पैंतालीस गेंद पर टी ट्वेंटी में शतक लगाया था। अब संजू सैमसन आ चुके हैं जिन्होंने चालीस गेंद पर शतक पूरा किया है। तो फिलहाल आपको क्या लगता है, क्या संजू सैमसन की जगह इस शतक के बाद टीम इंडिया में पक्की हो जाएगी या नहीं? कमेंट बॉक्स में जरूर बताना और पेज को फॉलो करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद।